आज हम आपको एक ऐसे पदार्थ के बारे में जानकारी देंगे जिसका इस्तेमाल पूजा के दौरान किया जाता है लेकिन इस पदार्थ में औशधिये गुन भी पाए जाते हैं हम बात कर रहे हैं पूजावा धार्मिक अनुष्ठानों में परिक्त होने वाले कपूर की कपूर का इस्तेमाल कई परकार के रोगों से निजात पाने के लिए किया जाता है खासकर तोचा और बालों के लिए कपूर बेहद फाइदे मन्द है यूँकि इसमें एंटी बैक्ट जून सहारनपूर्वा मैसूर में भी कपूर की पैदावार होती है कपूर के पेड़ के पत्तों से भी कपूर की गंध जैसी गंध ही आती है कपूर के पेड़ के तने में पढ़ने वाले चीरों में कपूर पाया जाता है बालों की समस्याओं को करे दूर बालों की कि लिए कपूर के तेल में अंडे या दहीं का प्रयोग भी किया जा सकता है। बालों को लंबे और घंए करने में कपूर के तेल का प्रयोग मद्द करता है। जलन को दूर कर मुहासो को होने से रोकने में भी मद्द करता है। तो चाकि जलन से राहत पाने के लिए कपूर को पानी में घोल कर परभावित स्थान पर लगाने से फायदा होता है। कपूर में पाए जाने वाले एंटी बैक्टीरियल गुन, फंगल और बैक्टीरियल संक् से बचाव करते हैं दर्से दिलाए राहत दिलाने वाले स्प्रेय और क्रेमों में कपूर का इस्तिमाल किया जाता है इसलिए दर्से राहत पाने के लिए कपूर के तेल का प्रयोग करने से आराम मिलता है इसके इस्तिमाल से मास पेशियों का तनाव भी दूर होता है सरदीवा खांसी होने पर भी कपूर लाबदा एकसिद होता है इन समस्याओं में कपूर को पानी में उबाल कर भाप लेने से आराम मिलता है इससे गले की खराश वाजलन भी दूर होती है फटी एडियों को करे ठीक फटी एडियों को ठीक करने में कपूर का प्रेयोग करने से फायदा होता है इसके लिए पानी में कपूर डाल कर उस पानी में कुछ समय तक पैरों को भिगो कर रखें और बाद में किसी कपड़े से पैरों को अच्छी तरह से साफ कर ले पैरों को साफ करने के बाद इन पर कोल्ड क्रीम या पेट्रोलियम जैली लगाने से फाइदा होता है मच्छों को भगाए मच्छर भगाने के लिए घरों में कई परकार के उत्पाद बजार में उतलब्द हैं लेकिन कपूर के द्वरा परकृतिक रूप से घर से मच्छर को भगाया जा सकता है इसके लिए कपूर का एक टुकडा जलाकर कमरे के किसी कोने में रख दे इस प्रयोग से कुछी समय में मच्छर भाग जाएंगे तो दोस्तो यह थी कपूर के और शदिये गुनों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रही है डी फाइब चैनल हिंदी के साथ